हेलो दोस्तों, Rail Karwaan चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आपने ट्रेन में यात्रा की होगी तो खिड़की के बाहर मालगाड़ियों को ज़रूर देखा होगा और कई बार हम इन मालगाड़ियों में इस तरह का स्टीयरिंग लगा हुआ हर एक वैगन पर भी देखते हैं। तो आज की इस video में हम यह जानेंगे कि मालगाड़ी ट्रेन के डिब्बों के साइड में क्यों लगी होती है यह स्टीयरिंग और यह किस काम आता है। तो इस video के अंत तक बने रहिए और वीडियो शुरू करने से पहले जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। तो चलिए आज का Rail Karwaan शुरू करते हैं। रेलगाड़ी तो हम सभी ने देखी है, आपने रेलगाड़ी में सफ़र भी किया होगा। वहीं एक रेलगाड़ी सामान ले जाने वाली भी होती है जिसे हम मालगाड़ी कहते हैं। यात्री ट्रेनों में कम से कम 24 डिब्बे होते हैं तो वहीं मालगाड़ियों में कम से कम 50 से अधिक डिब्बे होते हैं। अलग-अलग सामान के लिए अलग-अलग मालगाड़ियाँ होती हैं। आपने देखा होगा कि कई मालगाड़ियों के डिब्बों की साइड में एक स्टीयरिंग जैसा कुछ लगा होता है। इसे क्यों लगाया जाता है, इसका क्या काम है, यह बहुत ही कम लोगों को पता होता है। लेकिन कई लोग इसे स्टेफनी समझते हैं, पर ऐसा कुछ नहीं है। दरअसल शुरुआती मालगाड़ी की बोगियों में ऐसा कोई भी चक्का नहीं लगाया जाता था, जिसके कारण railway को एक बड़ी टेक्निकल प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता था। मालगाड़ी या कोई भी ट्रेन हो, उसे हमेशा समतल स्थान पर ही पार्क किया जा सकता था। तब किसी चढ़ाई या ढलान जैसी जगह पर मालगाड़ी को रोकना खतरे से खाली नहीं होता था। ऐसी जगहों पर सामान से भरे हुए मालगाड़ी के डिब्बों को रोकना बहुत मुश्किल होता था। Railway ने इस समस्या को दूर करने के लिए मालगाड़ी की हर बोगी में एक गोलनुमा चक्का लगा दिया। असल में यह गाड़ी का पहिया नहीं बल्कि एक लीवर होता है जो हैंड ब्रेक की तरह काम करता है। अगर कभी मालगाड़ी को किसी चढ़ाई या ढलान पर रोकना पड़े तो इस चक्के को घुमा दिया जाता है। इससे बोगी के सारे पहिए जाम हो जाते हैं और मालगाड़ी किसी भी जगह पर आसानी से खड़ी हो जाती है। उम्मीद करते हैं कि अब आप लोग समझ गए होंगे कि मालगाड़ी ट्रेन के डिब्बों के साइड में क्यों लगी होती है यह स्टीयरिंग और यह किस काम आता है। अगर आज की video में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। तो फिर मिलेंगे किसी दूसरी video में, तब तक के लिए बाय बाय।